चले जी, असलाम अलेकूम, बिस्मिल्लाहर्मालरहीम, ड्वेलप्मेट अफ हाट, हाट एंप्रियारोजी पार्ट टू, पिछे हमने देखा था तो उसको आज हम आगे मूव करते हैं, तो पिछले लेक्चर में हमने देखा कि, यहां तक हमने देख लिया था, यहां तक हमने देख लिया था, आज उससे आगे देखते हैं, सब्टेशन ऑफ हाट चमबर्स, जो अब हाट चमबर्स कैसे बनते हैं, अब तक हमने क्या सीख लिया, अब तक हम ने यह चीख है कि प्रीमेटर को एटरिया बन गें और यह वेंट्रिकल बना ऐ थी सब भीए बन जो कहा है कि अब देखें सबसे पहले क्या होता है सबसे पहले अभी हम मैं इसकी बात करों, वा सही है, अब हम एट्रिया को अलग अलग करते हैं, यह एट्रिया है ना, इसके दरम्यान में यहाँ पर मैं एक सैप्टम बनाओगा ऐसे, जब सैप्टम बन जाएगा इधर, तो यह लेट्रिया और राइट्रिया अलग अलग हो ज यह टाप से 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 यह कर देता है लाकिन अभी वो पूरा complete नहीं पहुंचता है यहां तक पहुंचा होता है अब यह यह तक पहुंचा यह एंडुबर्डल कुछिण इसके दिम्यान में यह वड़ा यह वड़ा जो हो खोल इस क्ला इसको हम बोलते है septum primum यह जो septum निकले है इसको हम क्या बोलते है septum primum अच्छा यह जो septum primum हो लिया अब यह जो हो रहा है इसको हम बोलते है foramen primum इसको हम क्या बोलते है foramen primum इसको बोलते है foramen primum इसको बोलते है ठीक है अब next क्या होता है अभी यह complete नहीं पहुंचा तो यह septum primum और foramen primum complete नहीं पहुंचे कि इधर पीछे से टूट जाता है इधर क्या करता होता है टूट जाता है जब इधर टूटता है इधर एक हो एक और hole बन जाता है इसका हम बोलते है foramen scandum foramen scandum के दूसरे जो और hole बन गया यह foramen primum था पहला hole foramen hole primum पहला तो foramen आप दूसरा hole बन गया foramen scandum दूसरा hole बन गया ठीक है जो पहला septum निकला उसका हम बोलते है septum primum अब next क्या होगा next यह होगा कि आपका यह यहां से नीचे मूग करेगा मजीद नीचे मूग करेगा और ताकि वह इसको इस जो hole is foramen scandum इसको cover कर सके तो आखिए इसको all most cover कर लेता है लेकिन फिर भी थोड़ा सा hole रह जाता है this hole is called foramen ovale, this hole is called foramen ovale, this column foramen ovale we do not say it, but when the birth is called, the left atrium pressure is called right atrium, when the pressure is called, the pressure pressure is called, the septum primum and septum scan that you can infuse and form and ovale is called foramen ovale, this is called interatrial septum, so this सब्सक्राइब करूंगा देखें ऊपर से निकलता है सेप्टम प्राइमम और सेप्टम प्राइमम नीचे की तरफ मूव करता है यह इंड के बीच में जो जो होन रहे जाता है सेप्टम प्राइमम क्लोज करेगा सेप्टम निकलेगा यहां से निकलेगा यहां से निकलकर इदर आएगा इसको क्या कर देगा कोछ आफ तक लोज करेंगा यह देखें यह इसने क्लोज कर दिया अब यह जो रहा किया ओस्टेम सकेंडम है यह फोरमन सकेंडम है फोरमन यह और वेल बर्त के पाद आगे क्या हो जाता है close हो जाता है अगर close ना हो तो वो defect होते हैं आपको बढ़ाता है समझा गई है अगर ये close ना हो बर्थ के बाद धिर क्या होगा फिर आपको होता है patent foramen oveil कि foramen oveil patent है खुला हुआ है तो क्या होगा उसे आपको होता है paradoxical embolai क्या होती है ये आज पैन क्यों लेकरा paradoxical embolai होती है अच्छा paradoxical embolai क्या होती है paradoxical embolai ये होती है कि आपकी veins में जो thrombus बगरा बने है blood clart बने है अब veins का blood कहा आता है right atrium में है ना जब blood right atrium में आएगा तो right atrium में जब blood आएगा तो उसमें जो thrombus बने है veins में वो भी right atrium में आजाएंगे तो वो जो thrombus है blood clart है वो इस forearm and avail के ज़रे क्रास करके left side पी चले जाएंगे left atrium में left atrium से left ventricle में left ventricle से iolta में iolta से वो iolta सिस्टेमिक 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 में पहुंच गया अगर आपके जो blood clart है वो veins से मूव करके सिस्टेमिक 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 में पहुंच जाएंगे इसको हम बोलते है paradoxical emboli और इससे आपको stroke बगएरा हो सकता है अब वो emboli आपके arteries में जिस भी iron के आगे जाके रुकावट पैसा करेगा इसको blood supply रुक जाएगी है ना तो इस तरह आपको stroke जाएगा जाएगा अगर ब्रेंट के आगे जाके वो दर अधर blood clart जाके deposit होता है प्रेंट के आप जिसमें तो अधर आपको stroke होगा तो समझा गई है सब्सक्रेशन अफ एट्रिया समझा गए है जाएगा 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 जाएग जाएगा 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 Osteum Forumen Primum उसको तंग करना चुरो हो जाता है कि इधर जो Forumen अगर यह यहां तक पहुंचा है आपका September Primum तो Forumen Primum इतना पड़ा होगा फिर इतर आएगा उसको मजीद नेरो कर देगा फिर इतर नेरो कर देगा इस रहा इस ताइस एस खतम हो जाएगा समझा रही है समझा रही है देखें फरमन प्राइमम इस एंटिडियर ओपनिंग बेट्वीज अद इंडिय कोशिन अब इसके बाद सेप्टम प्राइमम ड़ेट नाट रीच दिया होगा टोडीन कुशिन अधर होल गैप डिवेलपस अनगर सेप्टम प्राइमम तोर्ड़ त जो intimattack, से और किए असना प्रंभ感 कही हैं, जो सतस्य आएं нужен a akyliest और एट्री में होता है, जो स्कुराइट लॉट को वाइट अची राइटी क्या ल को आध़र ऑर लंग्स में जाना चाहिए, जो समॉटी को उन को यहार है वह वेल डिवल डिवल नहीं होते है वो और बचा इनहेल नहीं कर रहा हुटाई है तो उदर ब्लाइड को जाना ही नी चाहिए उद्धर रिजिस्टेंस जदा होते है दूसरी बात वैसे बहुसे इन्हेल भी नहीं इसके leasants से बलुड आते हैं तो वो राइट इकर से लेफ टी लेफ से लेफ टी to grow until it reaches the endopro-ortical cushion and foramen primum regresses closest तो यह भुajo जाएगा है और यह करता जाएगा और आखिर कार जाएगा और यह आखिर का हो जाएगा फोन बॉल में प्रैम, दिवेलपम इवेलोपस अन देरिट अथेठा सेप्टर्म प्रैम, अब सैप्टirtम स्केंडम इसके septum prime के right side से बनेगा and expense to cover the most of the foramen scandum और foramen scandum के most को ऐसे cover कर लेगा जाके cover कर रहा है, close नहीं कर रहा है cover कर रहा है, ठीक है it blocks the osteum foramen scandum the remaining passage foramen is called the foramen ovale, कुछ foramen ovale बन जाएगा अब यह foramen ovale क्या करता है blood enters the left atria from right atrium, we have foramen ovale bypassing the right ventricle in embryo fetus के right ventricle में वो नहीं जाता from left atria to left ventricle to systemic circulation because in uterus there is a no need for pulmonary circulation as baby does not breathe air lunges, दो किनेशन है, circulation की जुरवत भी नहीं है और जुरवत क्यों नहीं है क्योंकि उपर से अक्चिलेट बन उसको परे से मिल रहा है और वैसे भी बच्चे के lungs में air नहीं है and lungs can be skipped in fetal circulation septum scandum and septum primum fuse together farming the atrial septation septum that seals the foramen ovale soon after birth of the greater क्योंकि left atria में जड़ा प्रेशर होता है left right atria में कम इदर से pressure पढ़ता है तो foramen ovale भी क्या जाता है closed हो जाता है अब देखे इसमें जो primitive atria है उसने क्या बना दिया तो right and left ventricle है ना अभी जो मैंने कल बताया था मैंने का था यह देखें तो primitive atria है अब यह वाला primitive atria left atria बन जाएगा यह primitive atria right atria बन जाएगा तर्म्यान में क्या बना दिया है interventibular inter atrial septum अब अगर inter atrial septum ना बने तो इसमें एक defect होता है patent foramen ovale failure of septum primum अगर septum primum और septum scandum दोनों fuse ना हो after birth बर्त के बादे fuse ना हो तो क्या आपका जो foramen ovale है वो close होगा नहीं वो खुला रहेगा so venus thromboemboly venus blood clarts can enter the left atria from right atria via patent foramen ovale left atria से left ventricle में जाएगे वो into systemic circulation as paradoxical embolism can cause stroke नहीं समझे यह बात नहीं समझे मैं इसको दुबार रपीड करहा हूँ मैं अभी कहा है मैंने कहा इदर veins से जो आपका thrombos है वो इदर जाएगा right atria में right atria से move करके left atria में left atria से left ventricle left ventricle left ventricle ते systemic circulation और अगर brain में जाएगे तो stroke कास कराएगे इसको हम बोलते है paradoxical emboli कि जो thrombos है वो veins से move करके systemic circulation में आगे तो वो यही रास्ता बता रहा है कि अगर आपका septum primum और septum scandum close ना हो form and ovale close ना हो तो form and ovale खुल रहा जाता है ठीक है venus जो thrombos है जो venus blood clarts है can enter the left atria from right atria left atria में आगे अगे अब left atria से left ventricle में जाएंगे फिर वहाँ से systemic circulation में जाएंगे इसको हम बोलते है paradoxical can cast समझा गई है पकी बात है अब दोनों atria बना लिया आपने अब ventricles बनाते है ठीक है अब ventricles बनाते है अब ventricles में क्या होता है ये देखें ये ये right atria अब हमने ये ventricles बना लिए ठीक है फिर उसके बाद हम inflow tracts और outflow tracts बनाएंगे स्पिरर बना कवाई इंफिरर बना कवाई योल्टा और प्रमोंडे ट्रंक बनाएंगे ठीक है चले अब देखें सबसे पहले क्या होता है number one पे number one पे number one पे number one पे यह होता है कि यहां नीचे से यहां नीचे से बिल्कुल नीचे से from the apex of the heart यहां से एक septum निकलता है यहां पर ओपर से septum निकल नेटा तो यहां से नीचे से septum निकल नेटाँ इसको हम बोलते है muscular intraventricular septum यह यहां नीचे से नीकलता है और ऊपर के तरफ नौइक जोगा नो पीछए कि तरफ के तरफ यहां थे यहां से निखेसे निकलेगा और इंडोकाइडर्ल कुछन की तरफ मूव काना शुरू कर देंगा इसको कॉलते हैं मस्कुलर् इंट्रिवेंटर्ड्रिकुलर कूसिचन बहुते हैं है थीए समझे निजसे निकलता है इंट्रफंटर्फम उर्भी तक नहीं पहुंचा कि दरम्यान में एक शुराख再STAब्ण्र कुसे से कोश्चन से इसको बोलते है ओल्टिको प्लुमुन्री स्ट्रिको एल्टिको प्लैक्ति यह क्या करता है यह रूटेट करता है आपको नजर आ रहा होगा यह ऐसे और यह ऐसे नजर आ रहा है यह से रूटेट करता है यह जैसे ही रूटेट करता है यह रूटेट करता है और नीचे कदर मूव करता है यह जा कि आपके इस से मिल जाता मस्कुलर से अब मस्कुलर और लिकुपलमुर्री सेपटम दोनों मिल गए तो जो सेपटम बनता है उसका ये वाला ब송स्टि इसे कालमेंब्रेनस इंटर बन गया नहीं न्युक्तर बन गया अगर इसमें डिफैक्ट हो, यह जो सेटम बन रहे हैं, या तो मस्कुलर सेटम, या तो इयोल्टिको पुल्मोरी सेटम, या फिर जो आपका membranous intraventical septum बना है mostly इसमें defect होता है membranous intraventical septum अगर ये ना बना है तो क्या ये दोनुँ septum आपस में मिलेंगे जब नहीं मिलेंगे ये whole जाजे cover होगा जब whole cover नहीं होगा इसको हम बोलते है ventricular septal defect कि if the tissues of the intraventical septum does not form properly it leads to open intraventical foramen वो खुला रहता है it is the most common congenital anomaly and usually occurs in the membranous septum ठीक है और इसको हम congenital heart defects में बड़ा detail में देखेंगे कि ये होती जा है अभी बस इतना देख लें कि इसमें जो आना ये जो intraventical septum होता है इसमें ये whole बाकी रह जाता है ये close नहीं होता ठीक है समझा गई है तो देखें इसकी a tissue called muscular interventricular septum develops from apex and grows upwards to the endocardial cushion इसको हम क्या बोलते है muscular interventricular septum opening between the muscular ventricular septum and endocardial cushion is called interventricular form समझा रहा है Dr. Junaid Yes sir a tissue called eoltecopulmonary septum develops from endocardial cushion उपर से ये वला उपर से endocardial cushion से निकलेगा eoltecopulmonary septum rotates and fuses with the muscular septum ठीक है rotate करेगा और इसके साथ जाके मिलेगा to form the membranous interventricular septum this rotation and fusion closes the interventricular foramen and separates the right ventricle from left ventricle primitive ventricle forms left ventricle while the part of bulbous coltus form the right ventricle ठीक है अब हमने शुरू में पहले lecture में कल मैंने कहा था Dr. Zubair के bulbous coltus दो चीज़े बनाता है एक right ventricle और एक outflow trans right ventricle तो इसने बना दिया इसका एक पार्ट right ventricle बना देगा इसका दूसरा पार्ट जोना वो outflow track बनाता है फूह पर ठीक है तो अब आपने क्या बना लिया hard की तिनों layer भी बना लिया metal valve बना लिया tricuspid valve भी बना लिया उसके चारू चेंबर भी बना लिया एक और चीज़ भी रह गई है iolta और प्लमोरी ट्रंक के दिर वाल्स भी तो होते है semilin वाल्स वो भी हमने बना लिया ठीक है iolta पाल प्लमोरी वो भी हमने बना लिया आप अभी तक time देख रहे है यह नाले देख रहे है यह आप चीज़ है 20. यहीं सारा किरें जो इंपौर्टटर जिए कि जो इंक्मुआ सिर्ष में ने प्रश्चिर में देक्दा इस इने से इंपॉटर में एक पैल हो दिए किंटम्हें तो व्यूत सब आज़ा हैं अब development of inflow tracks यह कैसे बनते हैं चलेंजिए इसको देखें यादार है सबसे नीचे क्या था sinus venosus sinus venosus का एक right arm था एक left arm था अब इसकी सबसे out वाले लियर कौन सी थी common cardinal vein, beach वाली umbilical vein थी, अंदर वाली bitland vein थी, अब होता क्या है की inflow tracks कैसे बनते हैं, spirit veina keva कैसे हैं ठीक है? और आपका coronavirus sinus कैसे बनता है, ordin larry sinus कैसे बनता है, यू your heart को blood की supply हो रही है, heart की veins कैसे बनती है, यूआ का structure कैसेilot को वापस ट्वापस ट्रेंड करती हैं, coron begins, वो कैसे बनती है, अब वह यह हमने देखने हैं है तो देखेइ सबसे पहली बात वह का था जो लेंट हाल की तीनु जो वैंच यह तीन udah हो जाती है तीन जाती है कि एकर श। पिछब प्र Con je पिए क्रूनरी SIDAS क्रोंनरी साइनस केसे बना। फ़िंग्री भिए अब लेफ्ट आरड बचा उसे क्या बना ही यहां क्रोंनरी साइनस क्रोंनरी क्या होता है कि आपके अ हार्ट से जो ब्लट सारा ड्रेन होता है वो जो जो ड्रेन होता है ठीक है उसके बाद बुका हा जाता फिर ऑप और भी को Нिस्वेट करूनस बन गरी उसके बाद अब लेफट हार्ण भी खतम हो गया है यह वाली यह वाली यह पीडेडर हो जाती है और रहां किया जाती है गएट पीचे कितनी बच खी दो प्थन siah उर ओपर हार और वेटलाइन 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 वे सी से आप सुपीरियर सी सी को सुपीरियर के वाज दे सकते हैं इस तरह आप नमोनग तियार कर सकते हैं कि कामन कॉर्डिनल वेन जो है वो सुपीरियर के वा बनाती है और आपकी जो विटलाइन वेन है वो क्या बनाती है इंफिरियर बनाती है तो आपके इस तरह सुपीरियर तेखें इसको रीट कराऊं। डहा हुआ है। एक राइट हार ना एक रहरं पर प्रॉपट हार को पकड़ते हैं। इसकी तीनुवेंच डिग्रेड हो जाएगी। पीछे क्या बचेगा सिर्फ left हार लेट हार से क्या बंज़ेगा करोंडी साइनस हो गया राइट हार के बात करते हैं राइट हां किस अंबलाइकल वेन डिग्रेड हो जाएगी बाकि क्या बचेंगे पीछे कामन कॉर्डिनल वेन एंड वेटलाइन वेन जो राइट हार नहीं और साइनस विनोसेज यह डिग्त हों पीछे करोंडेगें टीक है मैं क्या Gण के बात्र ह्गें साइनस वेन ट्हुर्णवेर्ण खर वींड घ्रेंड हों इसलिक यह ठीज स्वे कंछन को स्थ मॉड्डिन वेन वेन दौन रेक्ट वह ठन रोगा इसलिग्ड प्रें पार बंरी इंटर वाने के बाद, sinus venosus will be absorbed into primitive atria, वो primitive atria के अंदर चल जाएगा, inflow tracts to the right atrium has been formed, that's it, इंट्रोट्रेक बन गए, अब सिर्फ रहता है, outflow tract और valves, ठीक, outflow tract कैसे बनते हैं, और फिर valves, कैसे बनते हैं, समझ आ रहा है कि नी समझ आ रहा है, आ रहा है, या पिर आ के जा रहा है, आ रहा है, फिलल आ रहा है, फिलल आ रहा है, चले, चले देखें, यह जरा कटोगया था, तो inflow tracts हो गया था ना, inflow tracts हो गया, अब हम देखते हैं, outflow tracts, inflow tracts हो गया, outflow tracts development हम लेखते हैं, दुबारा से, यह मेरी खिर्मी रिकार्ड नहीं हुआ था चले शुकर है जल्दी आपने बता दिया अभी कोई ज्यादा आगे नहीं गयते इसका भी देखते ही कब रिकार्डी रोग जाती है बता दिए का तो कि स्पेस मेरी खिर्मी कम है तो मसला हो सकता है चले मैं यहां से कौन सोटान लगा हूँ एक यह ट्रंकस आर्टियोसिस एक बल्बस कोल्डिस अब बल्बस कोल्डिस का एक और टाप पाल्ट होता है इसे थोड़ा सा उपर ट्रंकस आर्टियोसिस की तरफ यहां पर इस इस काल्ड कोनस कॉल्डिस इसको हम बोलते हैं कोनस, काल्डिस बोलते होते हैं अब कोनस, काल्डिस, ट्रंकस, आर्टियोसिस और बल्पस, काल्डिस तीनों को मैं उठाऊंगा और मैं जूम इन करने जार ठीक है, इनी से बनेगे आपके आपके आउट फ्लोर ट्रैक्ट Bulbas cauldus है ठीक है तो Bulbas cauldus है आप यह देखें यह है ना यह है ना हाँ यह है चलने देखें यह आपका उपर वाला Truncus Arteosis यह नीचे वाला Bulbas cauldus और इसका यह वाला पार्ड यहाँ वाला यह Conus cauldus ठीक है अब देखें होता क्या है सबसे पहले जो Neural Crust Cells है वो यहाँ से मेगरेट करते है और मेगरेट करके Neural Crust Cells कहाँ पे आते है आपके Truncus Arteosis में आते है और Truncus Arteosis में दो रिजिस बनाते है एक उसकी लेफ्ट लेफ्ट वाल पे एक उसकी राइट वाल पे यह जो रिजिस बनते हैं इनको बोलते है Truncus Arteosis में बनाते है फिर Neural Crust Cells बलबस रिजिस में जाते है उदर भी ऐसे है एक राइट साइड से एक लेफ्ट साइड से ऐसे रिजिस बनते है दो रिजिस यह राइट साइड से यह left side से, इनको बोलते हैं bulber ridges, और conus, जो cardis था, उधर भी जाती है अब इधर right और left नहीं बनेंगे interior posterior, एक यहां आगे से बनेगा एक यहां, पीछे से बनेगा इसको बोलते है interior posterior ठीक है, उसके ridges बनेगा, अब इनको हम बोलते है, conus ridges, क्या बोलते है conus ridges, इस next step में क्या होगा next step में यह होता है कि आपकी यह जो truncle ridges है, यह वली यह दोनों आपस में fuse होती है, truncle ridges दोनों, और एक ही ridge बना देए, that is called truncle septum truncle septum, फिर आपके इसी तरह bulbas, दोनों, यह वली दोनों आपस में fuse होगी, और एक ही septum बना देए, that is called bulbar septum क्या बना देए, bulbar septum और इसी तरह आपकी जो conus ridges है, जो interior position पढ़े दी, वो पी आपस में मिलेंगे, और क्या बना देए, एक ही septum that is called conus septum क्या बना देगा अब, conus septum तो आपके तीन septum बना देए, ट्रंकल septum bulbar septum, और दम्यान में conus septum, लेकिन conus septum ऐसे center में पढ़ाओगा, आगे पीछे पढ़ाओगा ठीक है, ऐसे आगे पीछे, अब होता क्या next, next यह होता है कि यहां से, ट्रंकल आर्ट्रियोसिस और bulbar, sorry ट्रंकल septum और bulbar septum, दोनों आपस में connect होते हैं, fuse होते हैं, लेकिन किस तरह फ्यूज होते हैं, कि इसका यह वरा पार्ट इदर फ्यूज होगा, यह वरा पार इदर फ्यूज होगा, अब यह एक structure बन जागी ऐसे, यह देख, structure बन की यह वाली ऐसे, अब यह structure के दर्मयार मे यहां पर क्या पढ़ा होगा है, कोनस septum, अब कोनस septum सेंटर में पढ़ा होगा है, और यह दोनों उसके मिले हैं, और क्या हो रहे हैं, कोर्क स्क्र्व स्ट्रॉच्च्र बन गई है, अब यह जो न्यू सेप्टम बना है, यह जो न्यू स्पारलाइक structure बना है, इस तरह की, this structure is called Ioletico Pulmonary septum, इसको हम क्या बहुत तहा है, Ioletico Pulmonary septum, इस तरह का रालाइक structure बहुए, Ioletico Pulmonary septum. अब Ioletico Pulmonary septum जा करते है? कि यह देखे, पहले एक ट्यूब की तरह थी ना, यह सारी, अब योल्टी को प्लमोनरी सेप्टम दो काम करती है पहली बात तो यह इस तरह दर्मियान में बना एक तरह से योल्टा बना देगी एक तरह से प्लमोनरी ट्रंक बना देगी प्लमोनरी आट्री बना देगी या ट्रंक बना देगी लेकिन दूसरा काम किया करती है दूसरा काम यह rotate करती है अभी हम उपर भी देखा था जब हम जो इनो वो बना रहे थे इंटरवेंटर लर्चरटर उदर में हम ने कहा purity का करता है equity करता है तो इधी यह क्या करेगा rotate करेगा जैसे ही दूसरा क्या करेगा दूसरा यह करेगा इस तरह स्थी देमसार प्रपनमोदाद सब्सक्राइए और फिर गया है तो ये जो structure इस तरह की होती है, ये किस की विजासे होती है, आपका योल्टिक पल्मोरी सेप्टरंग क्या करता है, rotate करता है, उसके ये साथ जीज़ आ रहे होती है, ठीक है, तो समझ आ गी है, तो इसी तरह blood flow भी इसी तरह होता है, देखें blood flow कैसे, अब अगर योल्टिक आर् फिर इदर right left चला जाएगा जाएगा, लेकिन नीचे तो जा रहे है, तो समझ आ गई है, कि पहले आपके ट्रंकल रिजिस बने, बल्बर रिजिस बने, ये अपस में मिले तो ट्रंकल सेप्टम, बल्बर सेप्टम, कोनस सेप्टम, ये अपस में ऐसे मिलेंगे, तो एक स्प आपके योल्टा और रोब आजिएगा, कि आपका योल्टा पुस्यर साइट पे चले जाएगा, यहां से, पुस्यर साइट पे और पल्मोनी ट्रंक इंट्रियर साइगा, समझ आ गई है, इसके रिटिंग करें, चलने देखें, रिटिंग देखें इसकी, नीरल क्रेस्ट से इंटर आप पास पार्ट तर बल्बर सेटों पल्बर सेटों उनके वहां संद देखें साइट।, और उनक्स आपस पने खेंगा, बना यहां को उनक्स सेटों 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 और इसके र medals अए अगल के और जो उनESका अप करूनेटर जर इनके ल leurर आ तो पूसीर जा रहा है योलटा में प्लड़ देखें और पूसीर की तरफ यहां से आगे की तरफ मूव करके चाहर है तो यह यह पूसीर से गया खेंदर उपर के तरफ उबढ़ा पर यह निव खुच एया पॉचुरर रा रिजृ का अब अगर पलमोरी ट्रंक की मुच्ऌता है तो बच्च उस ने Сवूचुरण इसłता है के अगर पलमोरी सर्फमुच के बता है कि Iolta को पलमोरी ट्रंक रोटेट्स and separates the Iolta कास from पलमोरी ट्रंक and blood flow follow the same path as their blood flow along Iolta को पलमोरी चापने, Iolta कास से क्या होगा, blood flow starts underneath पलमोरी ट्रंक, यानि पुसीर जाएगा, फिर leaves above anterior. इदर उलट, क्या जो करेगा, पहले anterior जाएगा, above, फिर continuous underneath posterior, anterior posterior, उला गया, क्या जाएगा, क्या जाएगा करना है, कि Iolta में पहले posterior जाता है, और anterior लिव करते हैं, और आपकी पलमोरी ट्रंक के उसमें anterior जाते हैं, और posterior leave करते हैं, that's it, okay, अब इसमें कुछ anomalies होती हैं, कुछ problems होते हैं, अगर यह सही तरह से ना बनें, Iolta को pulmonary septum, तो, transposition of great vessels, कि जो बड़ी vessels है, कौन सी है, pulmonary or, pulmonary trunk and Iolta cards, इन की transposition होगा, यह अपनी proper जगापे नहीं होगा, वैसे क्या होता है, left ventricle से क्या निकलता है, Iolta, right ventricle से क्या निकलता है, और दूसरी जो आपका Iolta होता है, यह पुसीर से निकल रहा था ना, और फिर interior leave कर रहा था, और जो आपका pulmonary trunk होता है, यह कैसे निकल रहा था, interior से निकल रहा था, और पुसीर से क्या कर रहा था, leave करेगा, और आपका Iolta होता है, यह left ventricle से निकलता है, और यह the pulmonary trunk weightnan posterior तो एसको हम tractation of great vessels इसको हम detail में congenital heart effects में पढ़ेंगे spiral septum develops but does not spiral rotate it separates the truncus articosus into ut tutaj and pulmonary artery but fails to spiral the both arteries उनको spiral निहार सकता spiral करके पहले इसे spiral करके उनको अपनी exact position में जाता है लागर अब spiral निकर पाएगा this leads to eolta opening into the right ventricular interiorly हाना के पुसिरली खुलता है लाकर interiorly खुलेगा और खुलेगा भी कैसे right ventricular से pulmonary artery opening up into the left ventricular हाना के right ventricular से खुलता है और interiorly खुलता है यह क्या खुल रहा है उसके बाद होता है tetrology of phallet यह भी congeneral defect होता है इसमें आपको चार defect मिलते हैं अगर आपका यह eolta को pulmonary septum rotate ना करें तो उसका आपको चार defect मिलते हैं VST मिलेगा आपको pulmonary stenosis मिलेगी right ventricular hypertrophy मिलेगी overriding eolta बैसे normally क्या होता है कि eolta कहां पे आता है यहां से निकलता है left ventricular से मैं उपर से यहां से ऐसे left ventricular से लेकिन इस condition में यहां पर VST है ना इसमें VST तो होगा ना patient को ना yeah, yeah, yeah interventical septum open होगा तो foreman open होगा interventical foreman open होगा तो अब जब का yolta होगा वह यहां पर पढदा होगा ऐसए यहां पर पढदा होगा yolta इसमें बस जही है कि सेप्टम बना था लेकिन उसमें रोटेट नहीं किया है इदर परसिस्टन ट्रंकस अर्टियोसिस और जो बलपस कॉल्डिस है वो क्या इस तरह दम्यान में सेप्टम ही नहीं बना तो क्या आपका योल्टा और वो अलग अलग होंगे पुल्मोरी ट्रंक अलग ही नहीं होंगे तो एक ही वैसल होगी बड़ी जो आपके हार से निकल रही होगी समझा रहे है तो यह होती है परसिस्टन ट्रंकस अर्टियोस तुनों से निकलेगा अब सबको चपाने किया है सिर्फ सेमिलिलर वाल्स नहीं बना लेते हैं चोटा सा यह रहता है बस ठीक है ठीक है भई अब इसमें बल्बस कॉल्डिस का रोला सिर्फ और कोनस कॉल्डिस का ठीक है इन दोनों करोला अब हमने क्या किया हमने का नियूरल क्रस्ट सेल्स फिर नियूरल क्रस्ट सेल्स नियूरल क्रस्ट सेल्स इंटर हुए किसमें इंटर हुए बल्बस कॉल्डिस में या फिर कोनस कॉल्डिस में और उसने चार कुशन बना दिये एक एक राइट साइड से कुशन बना दिया एक पुर से कुछन दा दिया, एक इंडिर साइड से कुछन दा दिया, चार कुछन बन गया ना, निरोल क्रास्ट अंदर आए, अब चार कुछन के बाद अगले चीज़ होते हैं, इन्वेजिनेशन, कि यह जो राइट और लेफ्ट कुछन थे, इनमें इन्वेजिनेशन होगी, पहले इस तरह था ना, यह तरुआ bahगा ना, इस तरह बाला, यह थर है, अब इाधर इन्वेजिनेशन होगी, इधर और इधर, तो यह दे लुएंग तो यह देकिने लुकिंग गलॉक यस्से के दौ बंड रहे हो, है ना, ऐसी हो रहा है, लुकिंग यसा के, दौ बंड र हो रही थी, वो left cushion को 2 मेंद इवाइड कर देगा एक उपर वाला हीसा है, जो उपर वולा हीसा है वो उपर जला जाएगा, पॉशिरर के पास और जो नीचे वला हीसा है, वो नीचे वाले के पास जाएगा और इसी तरह राइट के साथ भी यहां दर्मियान सी मेजरेशन ही, हाफ इसा उपर चला गया जागा, हाफ नीचे, तो यह हाफ उपर चला गया, और हाफ नीचे, और नीचे वारे पार्ट में अंटिरियर तो था ही था, तो यह अंटिरियर वाला पार्ट, यह पुस्चिरियर वाला पार्ट, उसके पास भी त flow track बनेगा, left practical flow track क्या है, IOLTA, IOLTA आज़ कहां से निकल ठाता पॉसीर साइड से, तो ये भी क्या है, बोसीर, तो पॉसीर बोसीर में जाके बैट जाएगा और क्या बना देगा, IOLTAIC valve बना देगा, और आप IOLTAIC valve को right side से सुनते हैं, हाना कि निकलता कहां से है, लेट निकल से, लेकर सुनते कहां से है, क्यों, अभी मैंने बताया है, कि जो इोल्टा है, जो इोल्टा है, वो निकलता यहां से है, लेकर राइट सेट की तरफ मूव कर जाता है, तो यहां पर आपका बाल बढ़ा राइट सेट, और जो इसका बाल होगा, ये interior निकल रहा है न तो जो interior part है वो क्या बनाएगा? pulmoni trunk का बाल बनाएगा pulmoni trunk pulmoni wall बनाएगा और ये आपको कहाँ पर मिलेगा? right पर भी left पर? ये आपको left पर मिलेगा क्योंकि ये left की तरफ move कर रहा है ठीक है? समझागी ये? बड़ा असार सकता है ये वरा semi revolve बनाएगा तो देखें लेफ्ट वला pulmoni wall बनाएगा और ये left side पर पढ़ाओगा pulmoni wall और ये right ventricle out float right का बनाएगा क्योंकि एंटिरियर है समझागी चीज़े? फिर सोलने कि चार कस्ट बनेंगे neural crust के pulba spaltis और kona spaltis में posterior interior और right left फिर invagination होगी right और left में invagination जासे एक तो ये दो पार्ट बन जाएंगे ऐसे एक पार उपर वाला एक पार नीचे वाला क्योंकि invagination middle में हो रही है तो left और right जोना ये दो दो पार्ट में डिवाइड हो जाएंगे इसका अलाग पार इसका अलाग इसका अलाग तो ये जूर वाला posterior और half right वाला half left वाला ये interior half right वाला half left वाला तो इस तरह आए आपस में यह जो तीज तीन गुषयन है ये तीन में कास्प बन जाएंगे, अब similar valve बन जाएगे हो तीन कास्प बन of bulbous cauldus and conus cauldus and form the four cushions यह वाल है rotation of the eoltecopal motor trunk अब जो invagination हो रही है यह किस के लिए से हो रही है यह वाल है invagination यह वही rotation का मामल है सारा जो eoltecopal motor septum rotate करता है in the right and left cushions eventually invagination splits it into two parts एक interior part एक posterior part it also splits the right and left cushions into two pieces इनको भी दो pieces में करवाट करेगा एक तो यह interior part बना एक interior एक posterior और यह left and right cushions है इनको भी divide करके दो में divide कर देगा ठीक है posterior part contains one posterior cushion एक posterior cushion उसके पास क्या होता है एक posterior होता है ठीक है half right और half left cushion होता है यह half half समझा रहा है during rotation this part moves posteriorly पीछे के तरफ तरफ चले जाता है and towards the right side these three questions become the three cusp of the yoltik valve इसी तरह interior part contains one interior इसका एक interior होता है और half right और half left during rotation it moves interior side के तरफ से लाज़ता है और interior side पे जाके यह left side के तरफ मूव कर जाता है these three questions become three cusp of the pulmonic valve ठीक है मजीद मैं आपको इनिशारा दालकाल जाना यह first week के बुक्स से रहाँगा जो कमी बेशी रहेगी यह पहाँ पर यह सारी पूरी हो जाएगी ठीक है कोई question है तो पूछे अधर वैस class जाना वो डिसमेस